पूर्व पिर्धान रियास के बेटे आसिम से विबाद हो गया था दोनों के भी सौंबार को दिन में मार पीट हुई तो गिरामिडों ने मामला निप्ता दिया रात को अनीस अपने छोटे भाई के साथ दूद लेकर लोट रहा था और असिम से उसकी फिर्शे कहा सूनी हो गई इसके बाद आसिम और इसके साथ बेटे युको ने आनीस के साथ मार पीट कर दी गाउं में इस बिबात की जानकारी हुई तो दोनों पक्षों के लोग आमने सामने आ गए जिसे मारपिट के साथ ही पत्राओ और फारिंग शुरू हो गई इस दोना नवास परकर लोट रहे 75 वर्शी व्रद अब्दूल अजाक की गोली लगने से मौत हो गई मही गोली लगने से आसिम भी घायल हुआ है इसके अलाबा आसिम पक्षे भूरा शबनम पत्नी नाजीम और फरजाना पत्नी सिराजूल पत्राओं में घायल हुए हैं गाउं में पत्राओं फाइरिंग और व्रत की मौत की जानकारी मिलने के बाद पुलिस अधिशक चकरेश मिश्रा के साथ साथी एस पियालोग कुमार जैसवाल और सियो अरण कुमार सिंग दो थानों के पुलिस के साथ मौके पर पहुँचे एक जो मुख्य आरूपी है हाशिम वो भी चोटिल है उसको अस्वताल में लाज में पुलिस की निगरानी में रखा गया है दोनों पक्षों की तरफ से जो मुख्य लोग हैं उनको बुला कर पूश्टाच की जा रही है उचित धाराओं में अभियोग लिखते हुए वैधानिक कारवाई की जा रही है शब को पोश्मार्टम के लिए भेज दिया गया है बच्चों में आपस में हुए जगड़े के कारण यह जगड़ा हुआ है और इसमें पुलिस के द्वारा सभी पक्षों की जाच की जा रही है